ये क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में किसी को डाउट हो, चलो कर ही लेते हैं, कोई बात नहीं, बच्चे फिर कोई ना कोई तो बोल ही देगा सर डाउट है। चलिए प्लस माइनस, ठीक है ना, करें स्टार्ट। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है ना, वैल्यू ऑफ ओपनिंग स्टॉक, इधर ध्यान दो, इधर वैल्यू ऑफ जो ओपनिंग स्टॉक है, अब ओपनिंग स्टॉक क्या माना जाएगा क्वेश्चन में? सबसे पहले कहता है प्रॉफिट, अब यहां पे प्रॉफिट एज रीवैल्यूड कॉस्ट के अकाउंट, तो profit as per cost sheet एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार, ठीक है। आगे देखते हैं sir, profit as per cash sheet, cost sheet दे रखा है। अब ये दे रखा है आपका सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक, किसका, रॉ मटेरियल का। तो क्या मानना है आपको इसको, ओपनिंग स्टॉक वाले को सर क्या मानना है ओपनिंग स्टॉक वाले को? एक्सपेंस मानना है, यही सीखा था। तो आप कमेंट आप बताइए, ओपनिंग स्टॉक इसे एज अ एक्सपेंस ट्रीट करना है। कॉस्ट में आपने सत्ताईस तीन सौ बयालीस दिखाया, यहाँ सत्ताईस चार सौ अट्ठावन दिखाया, यानी फाइनेंस में आपने खर्चा ज्यादा दिखा रखा है। कितना दिखा रखा है? सत्ताईस तीन सौ बयालीस, सत्ताईस चार सौ अट्ठावन, एक सौ सोलह ज्यादा खर्चा दिखाया। तो क्या होना चाहिए बता सकते हो, क्या होना चाहिए? रॉ मटेरियल, बिल्कुल सही। तो ये माइनस में, सर समझ नहीं आता, ये बताइए पहले पॉइंट को, एक एक पॉइंट हर बच्चे से पूछ रहा हूं, जितने बच्चे लाइव है मैं हर एक बच्चे से पूछ रहा हूं। आप बोल नहीं पा रहे, आपके सामने मैं नहीं हूं तो कोई बात नहीं, आप चैट में तो डाल ही सकते हो, मैं देख के रिप्लाई करने के लिए तैयार हूं। पहला पॉइंट क्लियर है तो बोल दीजिए सर क्लियर है, आगे बढ़ जाएंगे अगले पॉइंट पे।
और किसी तरीके के वॉइस वीडियो कोई भी दिक्कत हो तो ज़रूर बता दीजिएगा ताकि मैं उसको चेंज करूं, क्योंकि मैंने उस लैपटॉप के अंदर काफ़ी इश्यूज आ रहे थे, उसको मैंने अब चेंज करा है, तो ताकि बेटर आपको सारी चीज़ें मिल पाए। प्रोसेसर वगैरह के अकॉर्डिंग मैंने स्पेशली मैंने माइक से बहुत परेशान हो गया था, माइक मतलब सिस्टम में ले नहीं पा रहा था, तो एक सिस्टम मैंने फिक्स कर दिया है। यस सर, सभी बच्चे कह रहे हैं यस सर। चलिए अब फिनिश गुड्स, फिनिश गुड्स भी क्या है सर? ओपनिंग है, तो ये भी खर्चा ही है। अब फिनिश गुड्स कह रहे हैं यहाँ 21 लिखा और यहाँ बीस छह सौ बयालीस, यानी खर्चा हमने कम दिखाया, खर्चा हमने कम दिखाया तीन सौ अट्ठावन, तो क्या होना चाहिए? खर्चा कम दिखाया 358। देखिए, और जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं उनको पहले कॉस्ट शीट करना ही पड़ेगा, अदरवाइज ये चैप्टर समझ में नहीं आएगा। कॉस्ट शीट नहीं आई, चलिए एक है, अभी कॉस्ट शीट का बता देंगे सारा आपको। लीना का कहना है कि सर ये बता दीजिए कि माइनस में कैसे आया। देखो हमें सोचना किसके बारे में होता है, फाइनेंस, और फाइनेंस के क्या प्रॉफिट। तो आप एज अ खर्चा ट्रीट कर रहे हो, तो आपने फाइनेंस में देखो ज़्यादा खर्चा दिखा रखा है कंपेयर, तो जब फाइनेंस में खर्चा ज़्यादा दिखाओगे, अगर एक्सपेंस आपका ज़्यादा होगा तो आपका प्रॉफिट क्या होगा सर, प्रॉफिट डाउन होगा, तो हमें माइनस करना है। और यहाँ पे खर्चा क्या दिखा रखा है आपने, लेस दिखा रखा है, कम दिखा रखा है, तो आपका प्रॉफिट क्या होगा सर, प्रॉफिट आपका अप होगा, तो प्लस हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने दिखाया है। सर ज़्यादा कम कैसे पता चला, इन दोनों को कंपैरिजन करने के बाद। चलिए work on, work in progress, ये कौन सा है, अब ध्यान दीजिएगा, वर्क इन प्रोग्रेस के आगे देखिए ध्यान से, कौन सी। अब क्लोजिंग स्टॉक का मतलब होता है हमारा, कैसे ट्रीट करने को बोला था याद रखना, कैसे, इनकम। तो अब मैंने इनकम यहाँ नौ उन्नीस हजार चार सौ अट्ठासी दिखा रखा है, उन्नीस तीन सौ, तो भैया हमने इनकम कम दिखाया है, कितना कम दिखाया है, four eighty eight three seven nine, एक सौ नौ रुपए का इनकम कम दिखाया है। तो सर वर्क इन प्रोग्रेस 109 का कम दिखाया है, तो हमारा अगर इनकम कम दिखाएंगे तो क्या होगा, माइनस में। ठीक है सर, गुड इवनिंग, 109 बिल्कुल सही। अगला है ये रॉ मटेरियल, देखो ये ना क्लोजिंग लिखा है, तो ये, ये भी क्लोजिंग है, ये भी क्लोजिंग है। हे भगवान, ये गलत लिख लिया हमने तो।
ये ना थोड़ा सा गलत हो गया, किसी बच्चे के पास बुक हो तो प्लीज देख लीजिएगा। ये ना ये ये वाला जो है ना, ये मैं बत क्या से बताऊं आपको, चलो बता देते हैं। ये क्लोजिंग स्टॉक ना यहाँ पे से स्टार्ट है, ठीक है, और ये ओपनिंग ही है, थोड़ा सा मिस मिस्टेक आगे पीछे हो गया, ये ओपनिंग ही है तो ठीक है, समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। 109 वो मैच कर लीजिएगा, जिसके पास किताब होगा वो मैच कर लेगा। क्वेश्चन नंबर 18 है और आपके बुक का ही प्रैक्टिकल प्रॉब्लम क्वेश्चन है, ये मिल जाएगा आपको इजीली। अब देखो जो हमारा आगे देखा जाए ना तो ये रॉ मटेरियल दे रखा है, मैं लिख देता हूं आपको साहब, ये वर्क इन प्रोग्रेस यहाँ है और क्लोजिंग यहाँ से स्टार्ट है। अब कहता है क्लोजिंग में रॉ मटेरियल आपका ये दे रखा है, यानी चार सौ सत्तावन माइनस तीन सौ छब्बीस, एक सौ इकतीस रुपए का क्लोजिंग का मतलब क्या है सर, इनकम। 131 का आपने इनकम कम दिखा रखा है, तो क्लोजिंग रॉ मटेरियल कम दिखा रखा है हमने, और ये क्या होता है हमारा क्लोजिंग इनकम, इनकम कम दिखा रखा है तो माइनस हो जाएगा। एफजी भी क्या होगा, इनकम, क्योंकि क्लोजिंग है, यहाँ 24 है और यहाँ 32 है, तो इनकम ज्यादा दिखा दिया सर यहाँ तो। कौन बताएगा इसका जवाब? बत्तीस आठ सौ साठ, आराम से बताओ। ये 8860 का आया है डिफरेंस, तो आप बताइए इसे हमें प्लस करना पड़ेगा या माइनस, इसका बताइए किसमें ज्यादा है हमारा ये, फाइनेंस में, तो फाइनेंस में इनकम ज्यादा मतलब प्लस। क्लोजिंग स्टॉक किसका, किसका, एफजी। और आप बोल रहे हो सर इसे प्लस कर दो, कितना, double eight six zero, sir add होगा। काफी बच्चे सही जवाब दे रहे हैं। मानसी आपने गलत जवाब दिया, लेस होगा, इसको ऐड करना है। क्यों ऐड करना है, इनकम बढ़ेगा तो ऐड करेंगे, वेरी सिंपल। चलिए वर्क इन प्रोग्रेस, इनकम ही है ये भी, क्लोजिंग है इक्कीस नौ सौ और इक्कीस सॉरी दो सौ और तीन सौ, तो कितने हो गए टू नाइन्टी सिक्स माइनस में थ्री एटी टू, एटी सिक्स हो गया साहब। अब एटी सिक्स ज्यादा है, एटी सिक्स, ठीक है। अब सिंपल टोटल कर लेते हैं, One two nine four one three, one two nine four one three. यहाँ क्या आएगा आपका profit as per finance account minus एक सौ सोलह और माइनस एक सौ इकतीस, ये आ गया one twenty nine one double six, जो आ गया one twenty nine one double six. जी बताइए, किसी बच्चे को डाउट है इसमें? ये होमवर्क में दिया था हालांकि, तो मैं कोई भी होमवर्क छोड़ नहीं रहा, मैं क्लास में ही करा रहा हूँ। बताइए अगले क्वेश्चन पे चले। ये भी दिया था क्या होमवर्क में? ये नहीं दिया था। अब बताइए, ये सिमिलर क्वेश्चन है, देखिए रॉ मटेरियल ओपनिंग क्लोजिंग, क्या आप ये हो जाएगा? अगर आप बता दें कि सर ये क्वेश्चन तो हम कर लेंगे, अभी जैसा कराया बिल्कुल सेम वैसा ही तो है, बस यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या प्रॉफिट है बिटवीन कॉस्ट फाइनेंस अकाउंट। कहता है in the reconciliation between cost and finance account one of the area of the difference in the four different method, different method की वजह से ये अलग अलग आ गया कॉस्ट का और फाइनेंस का। Stock valuation, state the reason in each of the following circumstances whether the closing profit will be the higher lower of the, uh, lower than the finance. तो आप कॉस्ट को बेस मान लोगे और बस यहाँ पे बताना ये इंक्रीज होगा और ये डिक्रीज होगा, इसे माइनस प्लस करके नहीं दिखाना, प्रॉफिट भी नहीं गिवन, बस आपको रीजंस देने हैं यहाँ पे, ठीक है। तो मैं रीजंस वैसे दे देता हूँ, खर्चा है ये और खर्चा आपने ज्यादा दिखा रखा है तो माइनस हो जाएगा, इनकम है ये, इनकम कम दिखा रखा है ये भी माइनस हो जाएगा, इनकम है ये और इनकम ज्यादा दिखा रखा है ये प्लस हो जाएगा, खर्चा है ये और खर्चा कम दिखा रखा है ये प्लस हो जाएगा, सॉरी ये प्लस, ऊपर के दोनों माइनस और नीचे के दो प्लस। तो ये बेसिक सा एक पार्ट था हमारा, ठीक है।